Dear students class fifth activity six unit second की लास्ट एक्सरसाइज है ये। इसमें है हमें पहले Divisibility रूल क्या है, हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे बिगर नंबर्स को, क्या ये डिविजिबल होगा टू से, थ्री से, फोर से, फाइव से, सिक्स से, सेवन से या अप टू टेन तक। हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे उन नंबर्स को, समझ आया? या फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमें है नाइन सिक्स थ्री टू, इतना बड़ा नंबर है, क्या हम लॉन्ग डिवीजन से करेंगे? नहीं, वो तो टाइम वेस्ट बहुत होगा उससे। हमें, हमने तो वो पिछले एक्सरसाइज में पढ़ा लॉन्ग डिवीजन। अब हमें आइडेंटिफाई करना है यहाँ पे, क्या हम देख सकते हैं कि क्या ये डिविजिबल होगा टू से कि नहीं। हम करेंगे, अगर डिविजिबल पे टू बोल रही है, अगर वन डिजिट पे जो भी नंबर होगा वो zero two four six eight, even numbers, even number, अगर लास्ट में इवन नंबर होगा तो ये नंबर पूरा का पूरा डिविजिबल होगा टू से। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे होगा नाइन सिक्स थ्री वन, यहाँ पे आठ है तो ये टू से डिविजिबल नहीं होगा। Divisibility पे थ्री बोल रही है, sum of the numbers, if the sum of the numbers is divisible by two three then the whole number also divisible by three. Sum of the numbers for example nine six three zero ये नंबर है, क्या ये डिविजिबल, इतना बड़ा नंबर हम डिविजिबल लॉन्ग डिवीजन से नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे direct sum of the numbers करेंगे, इनको इसको छोटा बनाएंगे तो जो नंबर आएगा वो हमें डिविजिबल होगा थ्री से या नहीं, वो हमें देखना है। Nine plus six plus three plus zero कितना हुआ, nine plus six fifteen, fifteen plus three eighteen. क्या एटीन डिविजिबल होता है थ्री से? यस एग्जैक्ट है, थ्री सिक्स एटीन। तो पूरा the whole number also divisible by three. समझ आया? If the sum of the numbers is divisible, sum of the numbers is eighteen is divisible by three, then the whole number also divisible by three. Divisibility by four बोल रही है हमें वन नाइन सिक्स या वन वन सिक्स, क्या ये डिविजिबल होगा फोर से? हम कैसे करेंगे, हम लास्ट के टू डिजिट्स, फोर में हमें देखना है, टू में देखना है लास्ट वन डिजिट पे जो होगा, लेकिन फोर में Divisibility पे फोर बोलना है, बोला जा, बोला जा रहा है लास्ट के two digits, one digit ten digit, अगर वो न, दो नंबर डिविजिबल होंगे फोर से एग्जैक्ट, तो पूरा का पूरा नंबर डिविजिबल होगा फोर से। आप कर सकते हो क्या ये पूरा, ये तो हो गए लास्ट के टू डिजिट्स तो हो गए फोर से डिविजिबल, क्या तीनों डिजिट्स होंगे? हम देख सकते हैं, फोर टू ज़ा एट, बचे कितने थ्री, नीचे कितना है सिक्स, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, तो पूरा का पूरा नंबर डिविजिबल हुआ फोर से। अब है divisibility by five, divisibility by five बोल रही है हमें जो भी नंबर होगा, जितना भी बड़ा नंबर होगा हम एज्यूम करेंगे लास्ट में जहाँ पे भी फाइव होगा वो डिविजिबल होगा फाइव से, लास्ट में जहाँ पे भी फाइव ज़ीरो होगा वो डिविजिबल होगा फाइव से। ये याद रखना, जहाँ पे भी फाइव देखोगे आप लास्ट में, किसी भी इतने बड़े नंबर को लास्ट में फाइव देखोगे तो डिविजिबल होगा फाइव से। लास्ट में किसी भी नंबर को ज़ीरो देखोगे तो ये भी डिविजिबल होगा फाइव से। अब है divisibility by six. Divisibility by six थोड़ा इससे डिफरेंट है। Divisibility बाय टू सिक्स में रूल टू है, वन एंड टू। अगर दोनों रूल्स फॉलो हुए तो Divisibility बाय सिक्स होगा, अगर दोनों में से एक रूल फॉलो नहीं हुआ तो नहीं होगा। इसमें है हमें four three five four two, four three five four two ये नंबर है। इसमें है रूल वन बोल रहा है अगर ये नंबर डिविजिबल बाय टू से होगा, divisible by two and divisible by three. Six में बोला जा रहा है अगर टू से भी डिविजिबल हुआ और थ्री जो जो हमने यहाँ पे सम ऑफ the numbers किया वो भी हुआ फॉलो यहाँ पे, तो ये नंबर पूरा डिविजिबल होगा सिक्स से। पहले टू से देखेंगे क्या यहाँ पे टू है लास्ट में, तो इवन है तो हो जाएगा ऑब्वियसली, तो Divisibility by rule one follow हुआ। रूल टू टू क्या है इसका, divisible by three, four plus three plus five plus four plus two, four plus three seven, seven plus two nine. यहाँ पे है हमें कितना है ये, four plus three seven, eight nine, ten eleven twelve thirteen, thirteen plus eighteen, five total eighteen. अगर ये डिविजिबल हुआ थ्री से, किससे, थ्री से, थ्री सिक्स एटीन, तो दोनों रूल्स फॉलो हुए ना, तो obviously this number also divisible by six, divisible by six. Six में क्या है, अगर रूल वन भी फॉलो हुआ और रूल टू भी फॉलो हुआ तब ये सिक्स से होगा। अगर Divisibility बाय सिक्स बोल रहे हैं, अगर यहाँ पे four three five four one होगा, पहले ही रूल टू फॉलो नहीं हुआ तो रूल थ्री देखना ही नहीं है, तो रूल थ्री फॉलो ही नहीं होगा। तो रूल टू फॉलो नहीं हुआ तो रूल थ्री हमें देखना ही नहीं है, तो डिविजिबल बाय थ्री सिक्स नहीं होगा ये। समझ आया? जिसमें एक भी रूल फॉलो नहीं हुआ होगा वो सिक्स से भी नहीं होगा। अब है divisibility by seven, divisibility by divisibility by seven बोल रही है हमें, पहले हमें लास्ट वन डिजिट पे जो नंबर होगा वो देखना है, वो कौन सा है, फाइव है, थ्री सिक्स सेवन। फाइव को हमें डबल बनाना है, क्या बनाना है, डबल। फाइव को जब डबल बनाएंगे वो बनेगा ten, five into two double बनता है टू एंड मल्टीप्लाई टू करने से। कोई भी नंबर डबल बनाना है तो मल्टीप्लाई टू का, फाइव इंटू टू टेन। और जब ये डबल बनाया वो नंबर माइनस करना है बाकी तीन डिजिट से, three six seven minus ten, वो कितना हुआ थ्री फिफ्टी सेवन। अगर ये नंबर डिविजिबल हुआ सेवन से तो पूरा का पूरा नंबर डिविजिबल होगा सेवन से। समझ आया?
अब है divisibility by eight. Divisibility by eight बोल रही है हमें two nine six eight. Two में क्या था? लास्ट वन डिजिट पे जो देखा, देखना था। फोर में क्या था? टू डिजिट्स देखने हैं, वन टेन और एट में है तीन डिजिट्स। कितने? तीन डिजिट। अगर ये तीन डिजिट्स डिविजिबल होंगे एट से तो पूरा का पूरा, फिर यहाँ से कितने भी नंबर होंगे, three eight seven four two eight zero zero, मैंने ये लिया। अगर ये तीन डिजिट्स डिविजिबल होंगे एट से तो ये पूरा का पूरा नंबर डिविजिबल होगा एट से। समझ आया? अब है Divisibility by nine. Divisibility by nine बोल रही है जैसे थ्री था सेम वैसे ही, sum of the numbers, if the sum of the numbers is divisible by nine, sum of the numbers कितना है? Eight plus five plus six plus eight, वो कितना हुआ? Twenty seven, eight eight sixteen, sixteen plus six twenty two, twenty four, twenty seven. अगर ये ट्वेंटी सेवन डिविजिबल होगा नाइन से, किससे? नाइन से, थ्री से नहीं, नाइन से, नाइन थ्री चार, तो this whole number also divisible by nine. समझ आया? उसके बाद है Divisibility बाय टेन। टेन से क्या, लास्ट में जो अगर ज़ीरो होगा वन डिजिट पे तो डिविजिबल होगा, अगर नाइन होगा, सेवन होगा, टू होगा, फोर होगा तो डिविजिबल टेन से नहीं होगा, खाली लास्ट में ज़ीरो होना चाहिए। उसके बाद है Divisibility बाय अलेवन। अलेवन में हमें, अलेवन में है हमें Divisibility बाय अलेवन बोल रही है, हमें देखना है जो डिजिट्स हैं उनकी प्लेसेस, इसकी प्लेस है ऑड, दूसरे की क्या है इवन प्लेसेस, तीसरे की है ऑड, ये एट है, आप ये मत कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे ये इवन है। प्लेस देखनी है, one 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 two three four five, odd even odd even odd, समझ आया यहाँ तक। उसके बाद sum of the odd numbers and sum of even numbers, पहले करना है सम ऑफ ऑड नंबर्स, कितना है six plus eight plus nine, समझ आया? Nine plus eight seventeen, seventeen plus six twenty two, समझ आया? ट्वेंटी। और उसके बाद इवन, ये था ऑड, अब है इवन। इवन कौन कौन है? वन प्लस ज़ीरो, कितना हुआ? वन ही। और उसके बाद बोला जा रहा है if odd difference of odd and even, odd minus even, twenty two minus one कितना हुआ? सॉरी यहाँ पे ट्वेंटी थ्री था, जल्दी में होता है। Six plus eight plus nine twenty three, one plus zero one. अब ऑड माइनस इवन कितना हुआ? ऑड ट्वेंटी थ्री है और इवन वन है, तो आंसर क्या आया? Twenty three minus one twenty, twenty two. अगर ये नंबर डिविजिबल होगा अलेवन से तो पूरा का पूरा नंबर डिविजिबल होगा अलेवन से, तो ट्वेंटी टू ऑब्वियसली अलेवन से डिविजिबल होगा एग्जैक्ट, तो the whole number also divisible by eleven. समझ आया? अलेवन में क्या है, पहले ऑड निकालने हैं, फिर इवन, फिर करना है sum of the odd numbers and sum of even numbers, फिर करना है difference of odd minus difference of odd and even. Difference odd कितना आया था ट्वेंटी थ्री और इवन कितना आया था वन, तो उसकी डिफरेंस क्या आई ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी टू डिवाइड हुआ अलेवन से। और अगर इनकी डिफरेंस ज़ीरो भी आएगी, फॉर एग्जांपल ट्वेंटी टू आया था हमें even, for example minus twenty two odd भी आएगा कहीं पे, तो इनकी डिफरेंस ज़ीरो है, तो अगर ज़ीरो भी आएगा तब भी दो, दो, जो नंबर होगा, जो नंबर होगा वो डिफरेंट डिवाइड होगा अलेवन से। समझ आया?